प्रिय विद्यार्थियों, हम भौतिक भूगोल की व्याख्यानमाला को हम ऑनलाइन देख रहे हैं। आज हमारा विषय जो भूमिगत जल तथा उससे उत्पन्न KARST स्थलाकृति के बारे में जानना है। जैसा कि हम पूर्व में अध्ययन कर चुके हैं कि भूमिगत जल का मुख्यतः कार्य चूना प्रदेश के अंतर्गत होता है, जिसमें वर्षा जल से प्राप्त जल रिस कर ज़मीन में चूने की पत्थर चट्टानों में घुल घुल चट्टानों को घोल कर विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियों का या आकृतियों का निर्माण करता है। उससे निर्मित ही स्थलाकृति को हम KARST स्थलाकृति करते हैं। अब हम इसके आज जो हमारा व्याख्यान संख्या जो चौंसठ है उसमें हम देखेंगे कि KARST स्थलाकृति क्या चीज़ होती है। भूमिगत जल की घोलीकरण क्रिया स्थलाकृति निर्माण का सर्वविदित कारण है। रासायनिक अपरदन की यह क्रिया घुलनशील क्षेत्रों में विशेषतः चूना पत्थर, डोलेमाइट, शैल लवण, शैलखड़ी, खड़िया में सर्वाधिक होती है। इनमें भी चूना पत्थर सर्वाधिक घुलनशील होता है, परंतु चूना चूना क्षेत्रों में भूमिगत जल तभी सक्रिय होता है जब जलवायु आर्द्र हो, क्योंकि शुष्क व अर्धशुष्क क्षेत्रों में चूना पत्थर प्रतिरोधी शेल शेल का कार्य करता है। चूना प्रदेशों में भूमिगत जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति को KARST स्थलाकृति करते हैं। KARST युगोस्लाविया के सर्बो क्रीट भाषा के क्रास शब्द से बना है, जिसका अर्थ ही चूना पत्थर होता है। लवण शैल, खड़िया, शैलखड़ी तथा डोलोमाइट आदि से निर्मित भू आकारों को हम खड़िया भूदृश्य या चौक लैंडस्केप भी कहते हैं। चूने में डोलोमाइट सबसे कम घुलनशील होता है, जिस जिससे इसमें नुकीली चोटियों वाली पहाड़ियाँ, स्तंभों, गुफाओं व मेहराबों की रचना होती है। आपको जैसा कि विदित होगा कि यह तोरा बोरा अफगानिस्तान पहाड़ियों का जिक्र किया गया है। आपको पता है कि ओसामा बिन लादेन जो है वो एक अंतर्राष्ट्रीय टेरर टेररिस्ट था और अमेरिका उसको खोज रहा था, क्योंकि अमेरिका के जो वर्ल्ड ट्रेड पावर पे उसने विभिन्न विमान द्वारा आक्रमण करा के उनको नष्ट किया था। अफगानिस्तान के अंतर्गत जो तोरा बोरा की जो पहाड़ियाँ थी या गुफाएँ थी वो चूना प्रदेश से निर्मित थी और उसी में ही एयर स्ट्राइक के दौरान में उन्हीं गुफाओं के अंतर्गत वो अपने आप को सुरक्षित रखता था।
KARST प्रदेशों में वर्षा का जल शैल संधियों तथा दरारों से भूमि में प्रवेश करता है, जिससे ये संधियाँ लगातार चौड़े होते जाते हैं और लगातार घुलन क्रिया से धरातल पर क्रमशः घोलरंध्र, विलयन रंध्र, लैपीज, डोलाइन, युवालिया, युवाला, पॉल्जे, शुष्क घाटियाँ तथा प्राकृतिक पुलों की रचना होती है। पूर्ण विकसित KARST स्थलाकृति वनस्पति विहीन तथा पथरीले रेगिस्तान जैसी दिखाई देती है। संपूर्ण धरातल में अपवाह का अभाव रहता है। क्यों? क्योंकि भूमिगत जल मतलब जल जो बहता जल है वो चूना प्रदेश में नीचे की ओर जमीन के अंतर्गत प्रवेश कर जाता है और वहीं अपना कार्य करता है। तथा केवल भूमिगत जल अप्रवाह तथा नीचे रहने वाली नदियाँ पूर्ण रूप से विकसित होती हैं। KARST का सर्वाधिक रूप विकसित रूप युगोस्लाविया में दिनारिक तथा आल्प्स क्षेत्र में पाया जाता है। यह एड्रियाटिक सागर के किनारे 480 किलोमीटर लंबा तथा 400 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में चूना पत्थर फैले हुए हैं। इसके अलावा ये दक्षिणी फ्रांस में के शेष भाग में, इंग्लैंड में पेनीज में, ग्रीस, स्पेन, मैक्सिको में युकाटान, एशिया में उत्तरी मलाया, किरथर श्रेणी कश्मीर में मध्य हिमालय, कांगड़ा घाटी, रोहतास का पठार, भेड़ा घाट, चेन्नई में कन्नूर जिला, संयुक्त राज्य में केंटकी, वर्जीनिया, मध्य टेनेसी, फ्लोरिडा, ओक्लाहोमा आदि राज्यों में ये KARST स्थलाकृति फैली हुई है। जैसे कि आपको विदित है कि जो KARST स्थलाकृति के विकास होने के लिए कुछ निश्चित आदर्श आवश्यक दशाएँ होनी चाहिए। उन दशाओं के अंतर्गत आ, आ, उनका हम इसको बिंदुवार अध्ययन करेंगे कि मुख्यतः चार दशाओं के बारे में बात किया गया है। तो मुख्य दशा कौन सी है कि KARST स्थलाकृति के निर्माण के लिए धरातल या उसके निकट एक घुलनशील शैल विद्यमान हो, जिससे जल अपने रासायनिक कार्य द्वारा उसे तुरंत घोल सके। जैसे कि लाइमस्टोन, खड़िया, डोलोमाइट ऐसी ही घुलनशील चट्टानें होती हैं जिससे धरातल पे बहने वाला जल है वो अपना कार्य उनको घोल कर अपना आरंभ करता है। दूसरी बात, घुलनशील शैलों में संधियों का अच्छी तरह विकास होना चाहिए। संधियों का मतलब जॉइंट्स, यानी कि जिनमें दरार या ऐसी इस तरह का होना चाहिए, ठीक से विकास होगा और इन उनके संसरण पतले होने चाहिए। दूसरे शब्दों में चूना पत्थर में प्रवेश बड़े पैमाने पर हो। संधियाँ तथा संसरण तल प्रवेशता को बनाते हैं। इंग्लैंड और फ्रांस के चौक प्रदेशों की शैलों में प्रवेशता कम होने से काष्ठ का भली भांति विकास नहीं हुआ। यद्यपि वहाँ पे काष्ठ स्थलाकृति पाई जाती है, परंतु युगोस्लाविया, इटली और फ्रांस जैसे स्थानों के अलावा आ, मतलब आ, के, के, के वहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छे विकसित स्थलाकृति हैं। काष्ठ क्षेत्र में विस्तृत व गहरी घाटियाँ होनी चाहिए तथा उनके समीप ऐसे उच्च स्थल खंडों जिनसे ऊपरी सतह से जल रिस कर लाइमस्टोन में पहुँचता हो, वहाँ से नीचे उतरकर ढाल के अनुरूप नदी की घाटी में पहुँच पहुँचने का प्रयास करता है। इस प्रक्रिया के दौरान जल रासायनिक कार्य द्वारा लाइमस्टोन शैल में घुलनशील प्रक्रिया के कारण तरह तरह के छिद्रों व कंदराओं का निर्माण करता है। चौथी जो प्रमुख दशा है वह है KARST क्षेत्र में भूमिगत जल की आपूर्ति के लिए पर्याप्त वर्षा होनी चाहिए और साधारण वर्षा KARST स्थलाकृति के विकास के लिए अधिक अनुकूल होती है। यदि भूपटल के समस्त KARST प्रदेशों का अवलोकन किया जाए तो अधिकांश KARST प्रदेश सामान्य से प्रचुर वाले क्षेत्र में ही स्थित हैं। इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि KARST स्थलाकृति के लिए कुछ आवश्यक दशाएँ होती हैं तो उसके अंतर्गत ही वो होता है। अब इसके बाद में हम इसके अंतर्गत देखते हैं कि KARST का अपरदन चक्र क्या है। KARST का अपरदन चक्र की सबसे प्रमुख बात है कि एक ही प्रकार की संरचना वाली लाइमस्टोन लाइमस्टोन शैल पर अपरदन के रूप में जिसे घोल कर और गौण रूप से अपघर्षण द्वारा अपरदन होता है। यानी कि KARST स्थलाकृति में जो अपरदन है वो घोलीकरण की प्रक्रिया की द्वारा ही होता है। इसके अंतर्गत बीडी महोदय ने KARST अपरदन चक्र को युवावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था तीन अवस्थाओं में बांटा है और स्वीजिक ने अपरदन की चार अवस्थाएँ स्वीकार की है, जिसे युवा अवस्था, प्रौढ़ावस्था, उत्तर प्रौढ़ प्रौढ़ावस्था तथा वृद्धावस्था का नाम दिया। हम संक्षेप में इन चारों को हम देखते हैं कि युवावस्था में स्वीजिक के अनुसार KARST अपरदन चक्र की प्रथम अवस्था उस स्थल खंड से आरंभ होती है जिस पर या तो शुद्ध लाइमस्टोन की शैलों का आवरण सतह से नीचे हो, जिस पर लाइमस्टोन के ऊपर प्लास्टिक शैल का आवरण हो परंतु अपरदन द्वारा कट गया तथा लाइमस्टोन शैल ऊपर तक आ गई है। इस प्रकार यहाँ पर पृष्ठीय जल धीरे धीरे रिस कर सतह के नीचे भूमिगत का रूप धारण करने लगता है। छिद्र पुट पुट रूप में घोल छिद्र का निर्माण हो जाता है। शीघ्र ही शीघ्र लेपिस के अनु स्वीजिक के अनुसार लेपिस का निर्माण इस अवस्था की विशेषता है और कंदराओं का निर्माण भी युवा अवस्था में आरंभ हो जाता है। दूसरी अवस्था प्रौढ़ावस्था है। युवा अवस्था के समय का पृष्ठीय जल प्रौढ़ावस्था में भूमिगत जल का रूप धारण कर लेता है। इस अवस्था में धरातल पर बहने वाली नदियाँ सतह के नीचे उतर जाती है, जिससे ब्लाइंड वैली का निर्माण होता है, जिसे अंधी घाटी कहते हैं। प्रौढ़ावस्था में बड़े पैमाने पर कंदराओं का निर्माण यानी गुफाओं का निर्माण होता है। इस अवस्था में KARST की स्थलाकृति का सर्वाधिक विकास होता है। कंदरा जाल तंत्र इस अवस्था की प्रमुख विशेषता, यानी कि जमीन के नीचे विभिन्न गुफाओं का एक जाल बन जाता है अलग अलग जगह पे, और वो आपस से कनेक्ट हो जाती है। तीसरी जो अवस्था है उत्तर प्रौढ़ावस्था के रूप में जानते हैं। इसमें उत्तर प्रौढ़ावस्था में सर्वाधिक विकसित KARST स्थलाकृतियों का विनाश आरंभ हो जाता है। कंदराओं का कुछ भाग नीचे धंस जाता धंस जाता है, जिससे KARST खिड़की, युवाला व पोलजिया का निर्माण होता है। इस अवस्था में स्थलखंड समप्राय भूमि के रूप में सामने आने लगता है। कहीं कहीं लाइमस्टोन के कुछ अवशिष्ट भाग रह जाते हैं, जिन्हें कूट या हम्स कहते हैं। इनका निर्माण पोलजे की फर्श पर होता है, यानी जमीन पर धरातल पर होता है। चौथी अवस्था है वृद्धावस्था। स्विजिक के अनुसार KARST में जीर्णावस्था में या ओल्ड एज में स्थल खंड अपने आधार तल तक कट कर नीचा हो जाता है। सतह पर धंसती हुई निवेशिकाएं तथा ब्लाइंड वैली समाप्त हो जाती हैं। भूमिगत जलधारा सतह पर प्रवाहित होने लगती है। कहीं कहीं चूने की शैलों के अवशिष्ट भाग में हम्स के रूप में दिखाई देती है। इन अलग अलग देशों में इनको अलग अलग नाम से पुकारते हैं। युगोस्लाविया में इन्हें हम्स कहते हैं, प्यूर्टो में पेपिनो हिल्स कहते हैं या हेस्टिक हिल्स कहते हैं, हेस्टिक कहते हैं, क्यूबा में मोगटस कहते हैं, फ्रांस में बुटिस टेमोनाइट्स कहते हैं आदि के नाम से ये प्रसिद्ध है।